हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi में। अगर आपकी रोटी बच गई है तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही चीज़ी है, टेस्टी है और आपके बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बची हुई रोटी में से बहुत ही टेस्टी और यूनिक नाश्ता बनाना शुरू करेंगे। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पे मेरे पास बची हुई रोटी है, जैसे आप सुबह की रोटी ले सकते हैं इवनिंग स्नैक्स के लिए। यहाँ पे मैंने चार रोटी ले ली है। उसके बाद हमें रोटी को रख देना है साइड पे। आप स्पेशल रोटी बना के या फिर आप कोई भी रोटी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने बॉयल आलू लिया है, उसको मैंने अच्छे से मैश कर लिया है। यहाँ पे मैंने दो साइज़ के आलू लिए, हरी मिर्च ले लेना है। यहाँ पे मैंने लिया है प्याज। प्याज आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन को गर्म करने के लिए रख दिया है। एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे। तेल की जगह आप घी का भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने हरी मिर्च को डाल दिया है। अगर आपको तीखा ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने जो प्याज ली थी वो भी ऐड कर देंगे। गैस की आँच यहाँ पे मैंने मीडियम रखी है और अच्छे से हमें प्याज को भी भून लेना है। हल्का सा एक से दो मिनट के लिए सौते कर लेना है, बहुत ही सॉफ्ट नहीं करना है। आप इसमें और भी वेजिटेबल डाल सकते हैं। अगर आपको जो भी वेजिटेबल पसंद है आप उसके हिसाब से डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारी प्याज जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुकी है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम बाकी के मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है, छोटा चम्मच। यहाँ पे गरम मसाला डाल देंगे चुटकी भर, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो मसाला है बहुत ही अच्छे से रेडी हो गया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे हमें गैस की आंच स्लो रखनी है और जो हमने बॉयल पोटैटो आलू को बॉईल करके रखा है वो भी इसके अंदर ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मैश करके मैंने डाल दिया है। आप चाहें तो इसके अंदर गाजर का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो पनीर का भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हमें इसके अंदर नमक मिला लेना है अपने टेस्ट के अनुसार। मैंने बॉईल करते समय आलू के अंदर नमक डाल दिया था। तो यहाँ पे हमने डाल दिया है वन टीस्पून जितना नमक। अभी सारी सामग्री को हमें एक से दो मिनट के लिए पका लेना है, यानी अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप देखेंगे कि आलू के अंदर अच्छे से हमारा मसाला बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गया है। तो ये हमारा मसाला एकदम रेडी हो चुका है। तो बस अभी हमें गैस को बंद कर देना है। हमारा ये आलू का स्टफिंग एकदम तैयार हो चुका है। यहाँ पे हम एक सॉस बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया है टोमेटो केचप, यहाँ पे दो बड़े चम्मच ले लेना है। उसके बाद हम डालेंगे red chilli sauce. Red chilli sauce यहाँ पे मैंने एक छोटा सा चम्मच लिया है, उससे टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिर्फ टोमेटो केचप भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये हमारा सॉस भी रेडी हो चुका है। आप चाहे तो ग्रीन चटनी या फिर पिज़्ज़ा सॉस भी ले सकते हैं। और ये सॉस को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, तो सॉस भी हमारा रेडी हो चुका है। अभी हमने जो रोटी ली है वो एक ऐड कर देंगे।
और उसके ऊपर हमें सॉस लगा लेना है। तो यहाँ पे मैंने आपको जितना सॉस पसंद है उसके हिसाब से हमें रोटी के ऊपर स्प्रेड कर लेना है। तो मैंने यहाँ टोमेटो केचप लगाने के बाद जो आलू का स्टफिंग हमने जो बना के रखा है वो भी इसके अंदर स्प्रेड कर देना है। यहाँ पे हम एक साइड पे कॉर्नर पे लगाएंगे ताकि बहुत ही अच्छे से हमारा रैप बन के तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें लगा लेना है। स्टफिंग हमें मीडियम रखेंगे, बहुत ज़्यादा या फिर बहुत कम नहीं रखेंगे। अभी इसको टेस्ट को और बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैंने थोड़े से चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा ओरेगानो स्प्रिंकल कर लिया है। बस अभी हमें चीज़ ऐड कर देना है। तो यहाँ पे मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं, इवन आप चीज़ स्लाइस भी ले सकते हैं। तो आपको जितना चीज़ पसंद है उसके हिसाब से उसके ऊपर रख दीजिए। तो ये हमारा रैप तैयार हो चुका है। बस अभी हमें उसको पैक कर लेना है। तो ये तैयार हो चुका है। सेम तरीके से हमें दो दूसरी रोटी का भी सेम बना लेना है। टॉपिंग्स आप अपने मनपसंद का ले सकते हैं। हल्का सा प्रेस करके आप देख सकते हैं कि बची हुई रोटी का बहुत ही अच्छे से रैप तैयार हो चुका है। तो अभी हम थोड़ा सा उसको क्रिस्पी करेंगे। तो अगर आपके पास ग्रिल है तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो यहाँ में मैंने सेम तरीके से दूसरी रोटी का भी रैप तैयार कर लिया है। एक फ्राई पैन को फिर से गर्म करेंगे, एक बड़ा चम्मच बटर ऐड कर देंगे। बस अभी हमने जो रोटी का हमने बना के रखा है रैप उसके ऊपर रख देना है। दोनों रोटी हमने ऐड कर देनी है। जितना आपका तवा है उसके हिसाब से हमें अच्छे से उसको सेक लेना है। गैस की आंच यहाँ पे हम स्लो रखेंगे, जब तक ये क्रिस्पी होता है तब तक हम भुनेंगे। एक साइड बहुत ही अच्छे से ये क्रिस्पी हो चुका है तो दूसरी तरह से सेम तरीके से हमें उसको भून लेना है। तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो रोटी का बहुत ही टेस्टी रैप बन के तैयार हो चुका है। तो अगर आपकी भी रोटी बच गई है तो आप इवनिंग स्नैक्स में अपने बच्चों को ये टेस्टी स्नैक्स ज़रूर दें। तो बस अभी हम इसको देख सकते हैं चीज़ बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। तो हमें प्लेट में ले लेना है। यहाँ पे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप टोमेटो केचप के साथ, चिप्स के साथ, ग्रीन चटनी के साथ दे सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आता है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारे YouTube channel Gujarati kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हुए एक ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।